हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी देखिए ये दोपहर के टाइम था तो मैं यहाँ पर सिलाई कर रही थी। सिलाई करने के लिए यहाँ पर बिछाई थी एक चटाई और उसके बाद यहाँ पर हम कटिंग कर रहे थे और कटिंग करने के बाद ब्लाउज व्लाउज सिल रहे थे। और तो अभी शाम के टाइम हो गए हैं तो अभी हम सारे यहाँ पर उठा लेंगे चटाई उठाई, उसके बाद झाड़ू लगाएँगे। शाम की झाड़ू हो रही है। सुबह के टाइम में, शाम के टाइम में बार बार मतलब दिन भर में कई बार झाड़ू उड़ू लगता है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर सिलाई करती हूँ, उसके बाद मैं उठा करके एक बार फिर से पूरे घर आँगन की झाड़ू लगा देती हूँ। अभी लाइट भी नहीं है तो अंदर में मैं नहीं झाड़ू की हूँ। ऐसे मैं इससे पहले जब मैं बैठी थी सिलाई करने के लिए तो उससे पहले मैं पूरे घर आँगन की एक बार झाड़ू लगा ली थी, उसके बाद ही बैठी थी। लेकिन बच्चे हैं ना, यहाँ पर खेलते रहते हैं, उसके कारण फिर से यहाँ पर गंदा कचरा लेकर के आ ही जाते हैं, बाहर से कुछ कुछ लेकर के आते हैं और गिट्टी वगैरह लेकर के आते हैं, पत्ता क्या क्या लेकर के आते रहते हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर गंदा भी हो जाता है। और अभी दोपहर के टाइम में थोड़ा बहुत बारिश भी होती है हमारे यहाँ और हवा भी चलती है तो उसके कारण भी थोड़ा कचरा हो जाता है। और अभी दोपहर में ना जब स्कूल से आए थे उस टाइम हम बोले कि नहीं नहाओ, अभी धूप है, क्योंकि जब स्कूल छुट्टी हो जाता है उस टाइम बहुत ज़्यादा धूप रहता है तो बच्चे आकर के उस टाइम नहाने खोजते हैं तो गर्म में आकर के नहाने से थोड़ा तबीयत भी ख़राब होने की डर रहती है तो फिर मैं नहीं नहाने दी थी। उसके बाद अभी शाम के टाइम हुआ ना तो यहाँ पर नहा धो करके बच्चे कपड़े रख दिए हैं ढेर सारे। अभी मैं यहाँ पर झाड़ू लगाऊँगी, उसके बाद में कपड़ा उपड़ा धोना है थोड़ा सा, फिर बर्तन भी थोड़े बहुत होते हैं, बच्चे खा पी करके छोड़ देते हैं तो वो भी धोना है मुझे। तो यहाँ पर पहले हम झाड़ू लगा लेते हैं। और आजकल ना थोड़ा सा ठंडा पड़ रहा है हमारे यहाँ, तो चींटियाँ बहुत ज़्यादा आ रही है दोस्तों, बहुत ज़्यादा आ रही है, हमें परेशान करके रख दे रही है चींटी। जहाँ भी देखो वहाँ चींटी चींटी, अंदर में भी कहीं कहीं पर है, लेकिन अंदर का मैं नहीं दिखा पाई हूँ और आप लोगों को मैं बाहर में दिखाई हूँ। आप लोग पूरा वीडियो में देखिए और बने रहिए और देखिए कैसा चींटी हमारे घर पर डेरा लगा लिए हैं और बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। बच्चे इधर उधर होते हैं, पैर में लग जाते हैं तो फिर वो काट देता है और बहुत ज़्यादा लहर आता है इसका, जो काटा हुआ होता है ना, जो ये काटते हैं चींटियाँ तो वो लहरता है बहुत ज़्यादा। देखिए कितना सारा, अभी जब ठंडा पड़ रहे हैं, अभी शाम के टाइम में थोड़ा सा बारिश होती है तो फिर मौसम चेंज होता है तो ठंडा सा लगता है। तो देखिए कितना ज़्यादा निकल रहे हैं यहाँ पर। तो मैं सोची यहाँ पर कचरा को उठा करके फेंक दूँगी, तो मैं जैसे उठाई ना वैसे मेरे हाथ पैर सब में छबा गए, तो फिर मैं छोड़ दी, अभी नहीं उठाऊँगी कह करके। जब ये शांत हो जाएँगे ना तब हम उठा लेंगे। अभी हम कचरा को एक साइड करके छोड़ दिए हैं। देखिए छोटा बड़ा सब यहाँ पर पड़े हुए हैं। अगर रोहन को काट दिया तो रोहन नाचने नहीं जानेगा, तो फिर हम रोहन की तरह आने ही नहीं दे रहे थे। अभी थोड़ा ठंडा ठंडा सा लग रहा है इसलिए बहुत ज़्यादा आ रहा है। देखिए घर के अंदर भी कभी कभी निकल जाते हैं, कभी कभी क्या रोज़ ही निकल जाते हैं, लेकिन ऐसे हम लोग इसको तंग नहीं करते हैं इसलिए ज़्यादा परेशान नहीं। लेकिन बाहर का ना परेशान करके रख दिया है। यहाँ पर हम झाड़ू लगा देते हैं तो ये फैल जाता है।
तो उसके कारण काटने भी लगता है। मुझे तो कई बार काटा है पैर को, हाथ को भी। मैं जब यहाँ पर कचरा उठाने के लिए आती हूँ तो फिर ये काट देता है। तो फिर हम अभी छोड़ दिए इसको, अगर शांत हो जाएगा उसके बाद हम उठा कर इसको फेंक देंगे। आज नहीं तो कल फेंक देंगे। तो यहाँ पर देखिए <clears throat> हम झाड़ू उड़ू कर लिए थे, कचरा को तो फेंकने नहीं सके चीटिया के कारण। तो यहाँ पर मैं जो कपड़े हैं, बर्तन है, सभी को धो दूँगी। अभी शाम के टाइम हो रहे हैं, अभी बारिश भी हो जाएगा। तो फिर यहाँ पर देखिए कितने कचड़े कचड़े से लगेंगे। ऐसे बारिश होने जैसा हो जाता है मौसम और थोड़ा सा आता है, ज़्यादा नहीं। ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा आएगा, लेकिन आता नहीं है बारिश। और अगल बगल में बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है, बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है। तो हम लोग को भी लगता है कि यहाँ भी बारिश होगा, लेकिन होता ही नहीं है बारिश और सूखा पड़ा हुआ है सब जगह। इसीलिए थोड़ा गर्मी भी बहुत ज़्यादा लगता है। अभी देखिए बारिश होने जैसा होता है, फिर हल्का फुल्का आ जाता है, फिर सुबह में धूप होता है बहुत ज़्यादा तो उसके कारण भाप हमें बहुत ज़्यादा मिलती है तो गर्मी भी बहुत ज़्यादा लगती है, भाप निकलने लगता है पूरा मतलब ज़मीन में तो फिर भापने लगता है सभी को तो उसी के कारण हमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है। और बारिश का मतलब कब आएगा कब आएगा ये तो सभी को सोचते हैं कि बारिश आ जाता है, आ जाता तो बहुत अच्छा होता। अभी खेती बाड़ी का दिन भी पहुँच गया, लेकिन बारिश नहीं आ रही है। पता नहीं क्यों। तो यहाँ पर देखिए, बर्तन धो दिए थे, उसके बाद ये कपड़े हैं, सभी को नहाए थे, रोशनी, रोहनी, रोहन, और मैं अभी धो रही हूँ। मैं इससे पहले सिलाई कर रही थी तो फिर वो लोग धोने के लिए हो रहे थे तो मैं बोली कि नहीं धो, क्योंकि दोबारा फिर से मुझे धोना ही पड़ता है, क्योंकि बच्चे ऐसे धोते हैं कि वो कैसे धोएँगे, कैसे नहीं। ऐसे धो तो देते हैं, लेकिन उनका थोड़ा सा छूटता नहीं है, वो लोग रगड़ नहीं पाते हैं, नहीं छुड़ा पाते हैं। तो हम नहीं धोने के लिए बोले थे तो फिर नहीं धोई और अभी मैं धो रही हूँ, फिर उसके बाद और काम करेंगे आगे की। तो रात में तो हम लोग शूट नहीं कर पाते हैं क्योंकि मौसम ख़राब रहता है तो फिर लाइट नहीं रहता है। लाइट का प्रॉब्लम मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताती हूँ, आप लोगों को भी सुन सुन के अच्छा नहीं लगता होगा, लेकिन क्या करें, लाइट के कारण ही मैं नहीं शूट कर पाती हूँ वीडियो और नहीं।